वक्त वक्त की बात है सहाब बच्पन में नाक से बुलबुले निकालने वाली भी आज हमें एटिटूर दिखा री इंग्लीस में बात करें नमस्कार दोस्तो बहुत बहुत स्वागा थे आपका अमार अश्यूटूब चैनल में दोस्तों अगर आप शोशल मीडिया का इस्तमाल करते हैं तो आपने कहीं हैं कहीं धर्मेंट बिलोटिया का नाम तो ज़़रू सुना होगा जो की ज़्यदह तर कॉमेडी विडियो के जरिए लोगों के दिल में जगा बना चुके हैं दोस्तों बहुत कम लोग जानते हैं कि दर्मेंद दुलर्टिया जो लोगों को हसाते हैं वो लाइप में बहुत ही गरीब इस्तिती से गुजरे हैं और बहुत कम लोग जानते हैं उनके बारे में कि ऐसा क्या था उनके घर में और किस तरीके से उनका परिवार था और किस तरी वीडियो में सारी आपको जानकारी देने वाला हूं मेरा आप से निविदन है कि वीडियो में अन्त तक ज़रूर बने रहे पतनियां भले ही अपने पती को डरा कर रखे पर अपनी सहेली और पडोशियों से कहती है कि उनको पता चलेगा ना तो मुझे कच्चा खा जाएंगे दोस्तों धर्मेंद्र के घर की बात की जायत इनके घर में इनकी माता है इनके पिताजी है और ये गाओं में खेती करते हैं इनके एक बड़े भेया है और एक बड़ी बहन है उनके साथ में इनका एक छोटा भाई भी है और सबी लोगों का साधी हो चुका है और दोस्तों ये मीडियम फैमेली से तालुक रखते हैं और आपको बता दें कि इनके दो बड़े भाई हैं और एक छोटी बैन हैं और होम टाउन की बात की जाये तो इन नर्सिंग गर्ड के गाजिया गाउं से तालुक रखते हैं अब बात की जाये इनके केरियर की तो दोस्तो धर्मिंद बिलोटिया या काम करने से पहले मजदूरी का काम करते थे पहले इन्होंने गाओं के पास एक फैक्टरी थी उसमें काम किया फिर बाद में भोपाल चले गए उसके बाद में काम की तलास में गुजरात चले गए दो साल गुजरात काम किया लोगडाउन की वज़ा से इनको व और इस वीडियो को देखकर इन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं एक छोटा सा वीडियो बना देता हूँ जब इनका वीडियो वाइरल हुआ तो उसके बाद में इनको लगा कि हाँ मैं ये काम बिलकुल कर सकता हूँ और लोगों ने फिर इनको सपोर्ट किया और इनके सपोर्ट की वज़ा से आज इन्होंने जो मुकाम हासिल किया है वो मुकाम हर कोई हासिल नहीं कर सकता है वो इसकूल में मुझे छुट छुपके देखने वाली आज डॉक्टर बन गए अब वो देखने के 500 रुपे लेती है आगे निकल गई यार अपनो ध्यान भटका के तागल बन गया आपन पड़ाई कर लेनो ती आपने चलो कोई बात नहीं दोस्तो धर्मेंद बिलोटिया के फैंस फोलों की बात की जाए तो फैस्बुक पर भी ये वीडियो अपलोड करते हैं इसके अलावा यूटूब पर इनके 3,40,000 सस्क्राइबर देखने को मिल जाएंगे वहीं बात की जाए इस्टागाम की तो इस्टागाम पर 5,80,000 फोलोवर्स देखने को मिल जाएंगे और दोस्तो यह आंकड़ा भी बहुत जल्द चेंज होने वाला हैं क्योंकि दोस्तो इनके वीडियो काफी ज़दा वाइरल होते हैं दोस्तो यह थी एक छोटी सी स्टोरी धरमें बिलोटिया की आपको इनकी वीडियो कैसे लगते हैं आप हमें नीचे कमेंड बॉक्से में कमेंड करके ज़रूर बता सकते हैं